नमस्कार बंधु, मक्काई, मक्का, जुनहार, भुट्टा नाम पे जाने जाने वाला ये वाला फसल पूरा भारत में जितना अनाज फसल है, धान और गेहूं का बाद में थर्ड पोजीशन लेते हैं मक्काई। पूरा वर्ल्ड का बात करें तो अर्जेंटीना, अमेरिका, चाइना का बाद ही सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन करते हैं India. India में आप बात करें तो कर्नाटक, मध्य प्रदेश सबसे ज़्यादा और बिहार सबसे ज़्यादा मक्काई का प्रोडक्शन करते हैं। मक्काई प्रोडक्शन में पूरे भारत में होता है, पूरा भारत में जितना सारे विधि यूज होता है, आज का वीडियो में उसी का बारे में ही बात करेंगे। कौन सा विधि सबसे ज़्यादा चलता है, कौन सा विधि का द्वारा सबसे अच्छा होता है और उसका प्रोस कॉन क्या है, उसी का बारे में बात करेंगे। विशेष जानकारी लेने से पहले आपसे मेरा रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और सबसे पहले बात करेंगे छिड़काव विधि का बारे में। मक्काई बुआई के लिए सबसे ज़्यादा प्रचलित विधि है ये छिड़काव विधि या ब्रॉडकास्टिंग विधि। इस विधि का दौरान कोई टूल्स का ज़रूरत नहीं होता है, मैनुअली एक आदमी बीज को लेके छिड़काव करते हैं। ये सबसे आसान तरीका है, लेकिन दिक्कत ये है कि इसमें ज़्यादा बीजों का उपयोग होता है। मेथड में देखेंगे तो एकड़ में कम से कम 20 किलो बीजों का ज़रूरत होता है। ये सबसे प्राचीन प्रथा है, इसमें वीड कंट्रोल आसानी से किया नहीं जाता है, बहुत ही दिक्कत होता है, इसमें प्रोडक्शन भी कम होता है। तो हम लोगों का तरफ से में भी स्टडी का तरफ से बोलेंगे इस विधि को आप छोड़ के दूसरा विधि में जाएंगे तो सबसे अच्छा होगा। लेकिन ये आसान विधि है, इसलिए किसी भी जगह पे मक्काई को जो खेती होता है ज़्यादातर इसी का प्रयोग होता है। दूसरा विधि आ जाता हूँ, फारो मेथड विधि बोला। ये फारो मेथड विधि में क्या किया जाता है, जो बेल हाल है या काड़ा का जो हाल है, हाल चलाते हैं, उसके पीछे पीछे मैनुअली कुछ लोग बीज एक डिस्टेंस में डाल के जाते हैं। ये एक आसान विधि है, लेकिन इसमें टाइम टेकिंग है, मैनुअली लोगों का ज़रूरत ज़्यादा होता है। ब्रॉडकास्टिंग जो मेथड होता है उससे ये बेटर विधि है। एकड़ में ये फारो मेथड विधि में 8 से 10 किलो हाइब्रिड बीजों का ज़रूरत होता है। ये फारो मेथड टाइप का ही बेल हाल का बदले में जब ट्रैक्टर चलाते हैं, एक साथ बहुत लाइन जाते हैं, इसका बीच में भी 7-8 लोग मिलके बीज डाल के डाल के एक डिफरेंस डिस्टेंस में जाते हैं। ये भी एक विधि है। ये भी तुलना में एक काफ़ी अच्छा मेथड है, क्योंकि इसमें डिस्टेंस मेंटेन होता है, लाइन पे बुआई होता है और वीड कंट्रोल के लिए भी ये सुविधा होता है। तो इसमें प्रोडक्शन बहुत अच्छा होता है। हाल का पीछे वाला या ट्रैक्टर का पीछे वाला जो फारो मेथड है, ये बहुत अच्छा काम करते हैं।
तीसरा एक मेथड है, ये फारो मेथड ही है, लेकिन इसमें क्या होता है, हाल का पीछे एक मैनुअली एक टूल्स लगाया जाता है जिसमें बीज किसान डालते जाते हैं या बीज को डाला हुआ रहता है जिसका एक एक बीज हल्का पीछे गिर के गिर के जाता है, जहाँ पे भी डिस्टेंस मेंटेन होता है। ये भी एक अच्छा मेथड है, आप लोग उपयोग करके देख सकते हैं। इस मेथड में सही डिस्टेंस पे होने का कारण पे प्रोडक्शन अच्छा रहता है। तीसरी मेथड सीड ड्रिल मेथड। जब इस मेथड को सबसे आसान तरीका से लिया जाता है, ये सीड ड्रिल मेथड में ट्रैक्टर का पीछे सीड ड्रिलर को लगाया जाता है। सिर्फ मक्का ही नहीं, काफ़ी सारे फसल के लिए seed drill seed drill use किया जाता है। जितना भी बुआई विधि में चलता है सारे मशीन्स के लिए ये उपयोग होता है और इसमें डिस्टेंस में मेंटेन होता है। खाद भी एक डिस्टेंस में इसमें डाल के डाल के एक साथ चले जाते हैं, तो इसलिए सबसे ज़्यादा पॉपुलर विधि है ये और ज़्यादा kisan Bandhu इसको आजकल फॉलो भी कर रहे हैं। जीरो टिलेज विधि जैसे गेहूं का खेती होता है, इसके बाद वाला विधि का बात करें तो जीरो टिलेज विधि। जीरो टिलेज विधि में भी सेम होता है, कोई भी जुताई उताई खेत का नहीं किया जाता है। पीछे ट्रैक्टर का जैसे कि सीड ड्रिल विधि है, उस सेम हिसाब से इसका एक लाइन चीर के चीर के जाते हैं और उसमें ये मक्काई का बीज और खाद दिया हुआ रहता है, एक डिस्टेंस में वो गिर के जाते हैं और ये बुआई हो जाता है। लास्ट में जो विधि का नाम करेंगे, जो अपडेट विधि है, ये छोटा सा एक टूल्स है। इस टूल्स का माध्यम से आप बीज इसमें डाल देंगे तो ये पुश करके ले जाएंगे। इसको हैंड पुश डीलर भी, सीडलर भी बोला जाता है। तो इस डिस्टेंस में बीज गिरता है और बीज गिरने का कारण पे इसका बुआई और जर्मिनेशन का अच्छा, जर्मिनेशन का मात्रा भी अच्छा होता है, जिस कारण पे इस विधि को आजकल ज़्यादा लोग अपनाया जा रहे हैं। इस टूल्स, ये मशीन्स का दाम, दाम का बात करें तो लगभग साढ़े सात हज़ार से आठ हज़ार रुपया का अंदर आ जाता है। किसान आसानी से इसको कैरी कर सकते हैं और एक बार बीज डलाई करके आप एक एकड़ का बुआई कर सकते हैं। तो डिफरेंट पूरे भारतवर्ष में जितना डिफरेंट विधि प्रचलित है, उसका अंदर जो मेजर विधि है आपका यहाँ पे मैं बताने का कोशिश किया हूँ। आपको इस वीडियो को अच्छा लगा है तो ज़रूर इसको लाइक करें। आप चैनल में नया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें।